Famous television actress Munmun Dutta हाल ही में सुर्खियों में आ गई थी। खबरों में बताया गया कि उन्होंने तारक मेहता के टप्पू उर्फ RajAnadkat से सगाई कर ली है। हालांकि बाद में ये खबरें महज अफवाहें ही निकली। बता दें कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा फेम Munmun Dutta अभी भी अनमैरिड है और टेलीविजन की सबसे खूबसूरत हीरोइंस में से एक है। छत्तीस साल की उम्र में मुनमुन बेहद खूबसूरत दिखती हैं और अपनी फिटनेस और काया की बदौलत फेमस है। अब तक मुनमुन का नाम कई स्टार्स के साथ जुड़ चुका है, लेकिन ये सवाल भी उठते हैं कि आखिर मुनमुन ने आज तक शादी क्यों नहीं की। तो आपको बता दें कि मुनमुन की पुरानी लव स्टोरी का एक किस्सा अनसुना है, जो कहीं ना कहीं उनके आज तक शादी ना होने का कारण बना। रिपोर्ट्स की माने तो Munmun Dutta कथित तौर पर एक्टर Armaan Kohli के साथ एक सीरियस रिलेशनशिप में थी। रिपोर्ट्स की माने तो मुनमुन और अरमान एक दूसरे के प्यार में पागल थे। दोनों काफी सीरियस थे और उन्होंने सुसाइड करने के बारे में भी सोचा था। हालांकि कुछ टाइम तक एक दूसरे को डेट करने के बाद मुनमुन और अरमान अलग हो गए थे। रिपोर्ट्स की माने तो अरमान के साथ अपने रिश्ते के दौरान इस खूबसूरत एक्ट्रेस को मानसिक और शारीरिक रूप से काफी प्रताड़ित किया जाता था। रिपोर्ट्स में बताया जाता है कि Munmun Dutta का उनके बॉयफ्रेंड Armaan Kohli ने शारीरिक शोषण तक किया था। हालांकि अभी इस बारे में कोई ठोस सबूत नहीं है। इसके अलावा ना तो मुनमुन और ना ही अरमान ने कभी एक दूसरे से प्यार की बात को स्वीकार किया है। रिपोर्ट्स की माने तो मुनमुन को अरमान के साथ जो महसूस हुआ उससे उनका प्यार और रिश्तों में विश्वास खत्म हो गया। यही वजह है कि वो अब तक अनमैरिड है। एक्ट्रेस अपने कई इंटरव्यूज में ये बात मान चुकी है कि आने वाले सालों में उनका शादी करने का कोई प्लान नहीं है। जी हाँ, एक बार टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ एक इंटरव्यू में Munmun Dutta ने अपने मैरिड दोस्तों के बारे में बात की थी कि कैसे वो उनकी तरफ अट्रैक्टेड हैं। उसी पर एक्ट्रेस ने बताया था कि कैसे उनके मेल फ्रेंड्स ने खुले तौर पर उनकी तारीफ की और कहा कि उन्हें वो अच्छे लगे। एक्ट्रेस ने यह भी कहा कि उन्हें अपने मेल फ्रेंड से तारीफें पाना बहुत पसंद है। वेल, जहां Munmun Dutta के कथित बॉयफ्रेंड Armaan Kohli के साथ रिश्ते की खबरें आई थी, तो वहीं RajAnadkat के साथ डेटिंग की अफवाहें भी खूब सुर्खियों में बनी रही। हालांकि दोनों मशहूर हस्तियों ने एक दूसरे को डेट करने की खबरों का खंडन किया था, लेकिन उनके फैंस इस बात पर जोर देने का एक भी मौका नहीं छोड़ रहे। हालांकि मुनमुन और राज काफी अच्छे दोस्त हैं और मीडिया में लगातार उनकी डेटिंग रिपोर्ट सामने आती रहती है।